सलाम, नमस्ते, हेलो, केमचो, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार Bankpur by Exampur पर। और दोस्तों आज हम लोग यहाँ उपस्थित हुए हैं Priority Sector Lending टारगेट पढ़ने के लिए, पीएसएल टारगेट। दोस्तों जी हाँ, प्राथमिक क्षेत्र उधारियां क्या होती हैं और इनके बारे में जो अभी एग्जामिनेशन आपके होने वाले हैं 22 नवंबर को दोस्तों, जी हाँ, और आगे आगे भी जो एग्जामिनेशन होने वाले हैं आपके रीजनल रूरल बैंक के, IBPS PO clerk के, तो वहां भी आपके ये क्वेश्चन पूछे जाएंगे क्योंकि रिसेंटली में लक्ष्य प्राथमिक क्षेत्र उधारियों का बदल गया है, Priority Sector Lending के टारगेट बदल गए हैं दोस्तों। तो आज हम लोग बहुत ही दिलचस्प क्लास करने वाले हैं, तो फटाफट से आ जाइए सभी लोग और सेशन को एक बार लिंक को कॉपी कीजिए और सभी जगह इसे फैला दीजिए, सेशन को शेयर कर दीजिए दोस्तों, है ना। और यहाँ पर आप लोग आज एक ऐसी क्लास की ओर बढ़ चले हैं जो आपको एग्जामिनेशन में 100% नंबर दिलाएगा। और ये जान लीजिए एग्जामिनेशन में नंबर यहाँ से मिलने ही वाला है, बस ये जान के पढ़िएगा दोस्तों, आखिरी तक बने रहिएगा। एक एक चीजों को विस्तार में बताएंगे, डिटेल में बताएंगे, कुछ भी पॉइंट न छूटे। इसके लिए आरबीआई की ऑफिशियल वेबसाइट मैंने खोल रखी है, अगर आपको कोई दिक्कत होगी तो बताइएगा दोस्तों। तो बिल्कुल यहाँ पर अगर हम लोग आरबीआई की वेबसाइट पे चले और Priority Sector Lending के बारे में हम लोग देखते हुए चलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो सबसे पहले अगर हम लोग को बात करनी चाहिए तो किस पर बात करनी चाहिए कि Priority Sector Lending कह, कर, कहते किसको है, किसको कहते हैं दोस्तों Priority Sector Lending, है ना। थोड़ा सा जूम कर लेते हैं ताकि आप लोगों को क्या हो दिखाई दे, है ना। थोड़ा सा जूम कर लेते हैं दोस्तों ताकि आप लोगों को क्या हो जाए, अच्छे से दिखाई दे। अब देखिए यहां पे अब हम लोग को क्या होगा, अच्छे से चीजें दिखाई देंगी, है ना। और ज्यादा जूम कर लिया मैंने, क्या बात है। ये ये आ गए आठ के आठों, छह सात आठ, आठों आ गए भाई। अब इससे ज्यादा जूम नहीं हो सकता, इससे ज्यादा जूम होगा तो कुछ ना कुछ छिप जाएगा। अब यहां पे समझ लो प्राथमिक क्षेत्र किसे कहते हैं दोस्तों, यानी कि प्राथमिक क्षेत्र किसे कहते हैं। थोड़ा सा कलर भी चेंज कर लेते हैं यार। प्राथमिक क्षेत्र यानी कि Priority Sector Lending की बात हो रही है, तो प्राथमिक क्षेत्र किसे कहते हैं मेरे प्यारे साथियों, प्रायोरिटी सेक्टर किसे कहते हैं, आइए हम लोग इस पर बात थोड़ी सी कर लेते हैं।
ठीक है, प्रायोरिटी सेक्टर यानी प्राथमिक क्षेत्र किसे कहते हैं? वो सेक्टर, वो सेक्टर जिस पे भारत सरकार स्पेशल ध्यान देना चाहती है, इनको एक्स्ट्रा लिक्विडिटी दिलाना चाहती है, लोन दिलाना चाहती है, इनको किसी भी तरीके से पैसे की कमी ना हो, इस पर पूरा ध्यान रखना चाहती है, उन सभी क्षेत्रों को भारत सरकार प्रायोरिटी सेक्टर में डाल देती है। हो सकता है बैंक भी भागते हो ऐसे लोगों को लोन देने से, कुछ सेक्टर तो ऐसे होंगे, कुछ सेक्टर ऐसे भी होंगे जहां बैंक भी देना चाहती है और भारत सरकार भी दिलवाना चाहती है। तो खैर दोनों तरीके के यहाँ सेक्टर है। जैसे पहला सेक्टर एग्रीकल्चर वाला है जहां बैंक भागती है किसानों को लोन देने से, तो इसको प्रायोरिटी सेक्टर में डाल दिया गया। और ऐसे सेक्टर जो बैंक भागती है वहां टारगेट के अंदर भी उनके लिए सब टारगेट सेट कर दिया गया, क्योंकि भैया हो सकता है वो एक्सपोर्टर्स को दे दे, हो सकता है वो एमएसएमई को दे दे, तो एग्रीकल्चर के लिए सब टारगेट घोषित कर दिया गया। वीकर सेक्शन को नहीं देते ये लोग, तो वीकर सेक्शन के लिए सब टारगेट घोषित कर दिया गया। तो भैया बैंक को, को क्या करती है आरबीआई, एक टारगेट सेट करके दे देती है कि सौ रुपए में अगर तुम मान लो साठ रुपए अपने मर्जी से दे दो विजय माल्या को, नीरव मोदी को, जिसको देना चाहे, लेकिन आपको कम से कम 40% कमर्शियल बैंकों को कह दिया कि तुम्हें तो प्रायोरिटी सेक्टर को ही देना होगा। तो कमर्शियल बैंक कितना देंगे? 40% वो सरकार की मर्जी से देंगे, 60% वो अपनी मर्जी से देंगे। अब ऐसा नहीं कि 40% में सरकार की मर्जी, सरकार की मर्जी में भी वो अपने ही अच्छे लोगों को ही देंगे, ऐसा नहीं कि किसी भी फर्जी वर्जी को या किसी डिफॉल्टर को दे देंगे। बात समझ में आ रही है ना? क्लियर है? ठीक है। अब यहां पे समझिएगा दोस्तों, एग्रीकल्चर प्रायोरिटी सेक्टर में आता है। ये आठ सेक्टर प्रायोरिटी सेक्टर में भारत सरकार द्वारा डाले गए। पहला एग्रीकल्चर को डाला गया है, दूसरा एमएसएमई यानी माइक्रो स्मॉल और मीडियम इंटरप्राइजेस को डाला गया है, तीसरा एक्सपोर्ट क्रेडिट को, चौथा एजुकेशन को, पांचवा हाउसिंग को, छठवां सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर को, सातवां रिन्यूएबल एनर्जी और आठवें में अदर्स आ जाएंगे, यानी वीकर सेक्शन, एक सेक्शन, ये सब आ जाएंगे। प्रधानमंत्री जनधन योजना, स्टार्टअप कंपनियों को भी अब आजकल प्रायोरिटी सेक्टर में रखा गया है, वो सब आ जाएंगी, है ना। अब यहाँ पे भैया ये समझ लो किसानों को लोन मिलना चाहिए, देश कृषि प्रधान देश है। माइक्रो स्मॉल और मीडियम इंटरप्राइजेस को मिलना चाहिए, क्योंकि भैया यही तो आ, प्रवासी जो मजदूरों को भी ये काम पे रखे हुए हैं, वरना प्रवासी मजदूर बेघर हो जाएंगे। यही तो देश की जीडीपी आगे बढ़ा रहे हैं, माइक्रो स्मॉल और मीडियम वाले ही तो आगे चल के बड़ी इंडस्ट्री बनेंगे। कभी रिलायंस इंडस्ट्री और पतंजलि भी कोई ऐसे माइक्रो इंडस्ट्री रही होगी, आज वो देश को जो है कि सपोर्ट कर रही है, है ना। तो एक्सपोर्ट क्रेडिट, एक्सपोर्टर ही तो विदेशी मुद्रा कमा के लाता है। एजुकेशन, भैया विद्यार्थी को अगर लोन नहीं दोगे तो न जाने कौन से गरीब घर में अब्दुल कलाम पैदा हुए होंगे, अंबेडकर साहब पैदा हुए होंगे, अगर उनको फिनेंशियल सपोर्ट उस समय नहीं किया जाएगा तो भैया वो प्रतिभा दब के रह जाएगी, तो इनका लोन हो गया। हाउसिंग लोन, प्रधानमंत्री का लक्ष्य है, भारत सरकार का लक्ष्य है कि 2022 तक सबके पास एक अपना घर हो जाना चाहिए, है ना। तो भैया पढ़ाई पे ध्यान दीजिए थोड़ा, आज आप लोग आप लोग थोड़ा सा पढ़ाई पे ध्यान दीजिए, कोई डिस्टर्बेंस मुझे क्लास में नहीं चाहिए, मुझे बातचीत नहीं पसंद है, ठीक है। पढ़ाई पे ध्यान दीजिए क्योंकि एग्जामिनेशन 22 तारीख को है यार, मैं अगर टाइम वेस्ट करूंगा अगर आपका बातचीत करने में तो बहुत दिक्कत होगी। सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर में जैसे कि कोई भी एक गांव का आदमी है, वो स्कूल कॉलेज बनाना चाहता है, तो एक स्कूल बनने से हजारों बच्चे उस आसपास के गांव में पढ़ेंगे के पढ़ेंगे वहां पे। कॉलेज बनाना चाहता है, ये सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर है। बांध वांध मत समझ लेना, बांध कोई एक आदमी थोड़ी लोन लेने जाता है वो। तो यहाँ पे समझो प्रायोरिटी सेक्टर क्या, एक आदमी लोन लेने गया, बैंक नहीं दे रहा है, वो परिस्थिति है। तो स्कूल कॉलेज, मान लो कोई डॉक्टर है, हॉस्पिटल बना रहा है गांव में, तो भाई हजारों लोग लाभान्वित होंगे उससे, अब उनको शहर नहीं जाना होगा। तो ये सब चीजें जो है सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर में आती है। इसके लिए कोई व्यक्ति लोन लेना चाहता है तो उसको प्राथमिक क्षेत्र में डाल दिया गया। रिन्यूएबल एनर्जी का बड़ा महत्व है दोस्तों, बिजली पे डिपेंडेंसी सरकार पे से आपकी खत्म हो जाती है। अक्षय ऊर्जा, हवा, पानी, सूर्य का प्रकाश, समुद्र की तरंगे, इनसे जो बिजली उत्पन्न होती है इन्हें हम अक्षय ऊर्जा कहते हैं, रिन्यूएबल एनर्जी कहते हैं, क्योंकि ये तो अनवरत बह ही रही हैं, इनसे आप बिजली उत्पन्न कर लो, अच्छी बात है, सूर्य का प्रकाश तो रोज आ रहा है। तो भैया इसके लिए सोलर पैनल के लिए सब्सिडी भी दी जाती है और सोलर पैनल के लिए अगर लोन चाहिए तो वो भी प्रायोरिटी सेक्टर में रखा जाता है। क्लियर है? अदर्स में आपका कमजोर वर्ग यानी वीकर सेक्शन भी आ जाता है। क्लियर? यहां तक बात समझ में आई? ये आठ सेक्टर है। अब आगे चलें, अब यहां पे आगे चलते हैं, आठ सेक्टर हैं प्रायोरिटी सेक्टर में। अब इनको क्या-क्या टारगेट दिया गया है आइए दोस्तों ये देख लेते हैं। अब देखिए दोस्तों, तो प्रायोरिटी सेक्टर का टारगेट एक एक बैंक वाइज हम लोग देखते हैं, एक एक बैंक वाइज देखते हैं, पूरा इसको छोटा नहीं कर रहे, नहीं तो आप लोग नहीं देख पाओगे, है ना। अगर देखा जाए जितने भी डोमेस्टिक कमर्शियल बैंक हैं दोस्तों, जितने भी भारत के कमर्शियल बैंक हैं, इसमें रीजनल रूरल बैंक और स्मॉल फाइनेंस बैंक को नहीं जोड़ा गया है, उनके लिए अलग क्राइटेरिया है, क्योंकि ये गरीबों के गांव के लिए बैंक है ना, इनके लिए अलग क्राइटेरिया है। लेकिन जो विदेशी बैंक है जिनकी बीस से ज्यादा ब्रांचेज हैं, और 20 से कम ब्रांचेज है, इनके लिए दो क्राइटेरिया रख दिया गया है। 20 से ज़्यादा बैंक ब्रांचेज जिनकी हैं उनके लिए वही क्राइटेरिया है जो भारत के प्राइवेट और सरकारी बैंकों के लिए है, क्योंकि भाई तीनों कमर्शियल बैंक, कमर्शियल बैंक तीन टाइप के होते हैं, सरकारी बैंक, प्राइवेट बैंक और विदेशी बैंक। इन तीनों को आप कमर्शियल बैंक कह सकते हो, ठीक है। विदेशी बैंक में जिनकी 20 से कम ब्रांचेज है भाई वो गांव में तो नहीं पहुंचे होंगे ना, तो इनके लिए थोड़ा सी रियायत है, थोड़ी सी क्या है, इनके लिए रियायत दी गई है। क्लियर है? क्लियर है ना? चलिए दोस्तों, अब यहां पे अगर हम लोग बात कर लें, अब यहां पे अगर हम लोग बात कर लें दोस्तों, तो कितना टारगेट दिया गया है भारत के कमर्शियल बैंकों को, यानी ICICI bank, HDFC bank, State Bank of India, Bank of Baroda, PNB, HSBC, Standard Chartered, यानी कोई भी टाइप का बैंक आप देख लो, इसके लिए टारगेट दिया गया है 40% का। कितना टारगेट दिया गया है? 40% का। 40%, आप देखो एग्जाम है इसी पर ध्यान दो, 40% का टारगेट दिया गया। क्लियर है? बाकी अगर कोई डाउट होगा आपको, कोई डाउट होगा तो आप लोग दिवाली के बाद मैं आऊंगा, आपकी एक प्रॉपर क्लास लूंगा, उसमें आप अपने डाउट्स पूछ लेना, एक डाउट्स पे सेशन ले लूंगा, ठीक है। आज थोड़ा पढ़ लूं। 40% यहां पर टारगेट दिया गया है प्रायोरिटी सेक्टर का, ठीक है। अब इसके बाद 40% दे दिया गया टारगेट यहां पे। अब इसमें अगर देखो कि जिनकी बीस से कम ब्रांचेज हैं उनके लिए भी टारगेट कितना है, तो उनके लिए भी 40% टारगेट है। तो दोनों कॉमर्शियल बैंकों के लिए कितना टारगेट है? 40% का टारगेट दिया गया है, ठीक है। यहां तक क्लियर है। अब यहां पे देखिए जिनकी 20 से कम ब्रांचेज है वहां पे क्या कहा गया है, 32% इनको किसको देना है? 32% इनको एक्सपोर्टर्स को ही देना है, 32% इनको एक्सपोर्ट के लिए ही देना है। जिनकी 20 से कम ब्रांचेज है उनको 32% जो है किसको देना है? एक्सपोर्ट को देना है, और 8% से कम अदर सेक्टर को नहीं देना है। यानी कि यहां पे मैक्सिमम 32% एक्सपोर्ट को और 8% अदर प्रायोरिटी सेक्टर को इन बैंकों को देना है जो अभी शहरों तक ही है, विदेशी बैंकों में। अब आइए आगे चलते हैं। अब इसमें मैंने आपको कहा था कि ये लोग भागने का रास्ता ढूंढ लेते हैं भाई, जैसे इंडस्ट्रीज वालों को दे देंगे, इसको उसको दे देंगे। तो यहां पे क्या बोला गया है, यहां पे दोस्तों क्या बोला गया है कि 18%, 18% आपको एग्रीकल्चर को ही देना होगा, किसानों को ही देना होगा, किसानों को ही देना होगा, जो भी चाहे प्राइवेट हो, सरकारी हो, विदेशी हो, जो भी हो, 18% एग्रीकल्चर को ही देंगे। जो 20 से कम ब्रांचेज उनके लिए एप्लीकेबल नहीं है।
जो विदेशी बैंकों की ब्रांचें 20 से कम है उनके लिए एप्लीकेबल है। अब इस 18% में भी ये बड़े-बड़े किसानों जमींदारों को दे सकते हैं। तो यहां पे टारगेट क्या बोल दिया गया कि 10% आपको स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर को देना होगा, लघु एवं सीमांत किसान को। लघु सीमांत जिसके पास 2 हेक्टेयर तक जमीन है, मार्जिनल किसान उसे कहते हैं सीमांत किसान जिसके पास 1 हेक्टेयर तक जमीन है, यानी कि बहुत ही गरीब जिसके पास खाने भर का भी अनाज नहीं हो रहा है, इसको तो लोन जरूर मिलना चाहिए। तो 10%, पहले इसका टारगेट 8% था। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है कि 8% से 10% हुआ है अभी सितंबर में। तो एग्जाम में पूछ लेगा कि नहीं पूछ लेगा कितना है, तो 8% से 10% हो गया, ठीक है। उसके बाद माइक एमएसएमई में जो सबसे गरीब है वो कौन है? माइक्रो इंटरप्राइजेज, छोटे-छोटे दुकानदार। तो एमएसएमई को जो आप दे रहे हो 7.5% आपको माइक्रो को देना पड़ेगा। उसके बाद जो गांव में बहुत सारे वीकर सेक्शन में है, एससी एसटी, महिलाएं, कुटीर उद्योग वाले, लघु उद्योग वाले, प्रधानमंत्री जनधन योजना वाले, उन सबको कमजोर वर्ग में रखा जाता है। तो कमजोर वर्ग को कितना देना है दोस्तों? 12%। अब ये भी स्टार मार्क कीजिएगा, यहां भी स्टार मार्क कीजिएगा क्योंकि ये दोनों चेंज हुआ है। देखो यहां पे हैश इसलिए ही बना है, हैश इसीलिए बना है क्योंकि revise target for agriculture and small marginal farmers will be implemented in a phased. तो भैया ये दोनों चेंज हुआ है, 10% और ये 12% हुआ है। अब ये अचानक से तो बढ़ा नहीं सकते, तो इसको भी फेज्ड मैनर में किया गया है कि 2021 में ये, 2022 में ये, 2023 में ये, और आएंगे उस पर भी आएंगे। अब यहाँ 7.5% हो गया, समझ गए, ये 12% हो गया, समझ गए, ये 8% से 10% हुआ है लघु एवं सीमांत किसानों के लिए, और वीकर सेक्शन के लिए 10% से 12% हुआ है। ये दोनों चेंजेस याद रखना है, ठीक है, यहां तक क्लियर है। अब आगे चलते हैं। अब इसी चार्ट पे थोड़ा सा इस चार्ट को घुमा लेते हैं। इस चार्ट को घुमा करके दोस्तों किधर ले आते हैं, इन लोगों की तरफ। किन लोगों की तरफ? ये जो रीजनल रूरल बैंक है और स्मॉल फाइनेंस बैंक है, इनकी तरफ। रीजनल रूरल बैंक को बोला गया है, जहां 40% टारगेट था कमर्शियल बैंकों के लिए, रीजनल रूरल बैंक के लिए 75% टारगेट है और स्मॉल फाइनेंस बैंक के लिए भी 75% टारगेट है। क्लियर है, यहां तक बात समझ में आ रही है? और एक चीज याद रखिएगा, कोऑपरेटिव बैंकों के लिए भी, कोऑपरेटिव बैंकों के लिए भी दोस्तों जो टारगेट है वो 75% कर दिया गया है। कोऑपरेटिव बैंक पहले 40% टारगेट पे थे, लेकिन इनके लिए भी टारगेट 75% कर दिया गया है। ये भी चेंज याद रखिएगा, आपके एग्जाम में RBI ASSISTANT MAINS वाले में पूछ लेगा, क्योंकि ये आरबीआई की वेबसाइट से मैं इसीलिए पढ़ा रहा हूं क्योंकि ये आरबीआई का रिसेंट चेंजेस है, आरबीआई की रिसेंट चेंजेस है, ठीक है। यहां तक क्लियर है? 75% 75% सब सही है। चलो अब आते हैं सब टारगेट की ओर। किस टारगेट में सब टारगेट 18 परसेंट यहां पे बोला गया किसानों के लिए, 75 परसेंट में 18 परसेंट किसानों को देना है। ये तो तीनों के लिए एक ही है हमको लगता है, वो 40 परसेंट वाले के लिए भी, 75 परसेंट वाले के लिए भी। 10 percent small and marginal farmer के लिए ये भी सेम है, तो ये तो तीनों के लिए सबके लिए सेम है दोस्तों। साढ़े सात परसेंट माइक्रो वाले को ये भी सेम है, ये भी सेम है दोस्तों। अब यहां पे कुछ अंतर हमें नीचे दिख रहा है, पंद्रह परसेंट ऑफ एनबीसी और यहां पे बारह परसेंट है ना। एएनबीसी का फुल फॉर्म होता है adjusted net bank credit. Actually में होता क्या है कि लोन न दिखा करके बैंक कुछ इन्वेस्टमेंट प्राइवेट कंपनियों में कर देती है और दिखाती है कि हमने लोन नहीं दिया, तो इसलिए उन प्राइवेट कंपनियों में किए गए इन्वेस्टमेंट को भी इसमें काउंट कर लिया जाता है और उसका 40 परसेंट लोन देना रहता है, उसका 75 परसेंट लोन देना रहता है, इसलिए इसको कहते हैं एडजस्टेड नेट बैंक क्रेडिट, है ना। क्योंकि भैया वो तो बैंक बड़ा होशियार है, भागने का रास्ता ढूंढ लेगा, लोन नहीं देगा वो देखेगा, उसी कंपनी से कह देगा तुम कमर्शियल पेपर इशू कर दो, हम तुमको पैसा दे दे रहे हैं, इस इन्वेस्टमेंट दिखा के हम तुमको पैसा दे दे रहे हैं। तो भैया वो सब आरबीआई सब इनकी चालबाजियां समझती है, इसीलिए वो लोन का परसेंटेज नहीं बोल रही है, एडजस्टेड नेट बैंक क्रेडिट का बोल रही है। वीकर सेक्शन में चेंजेस है दोस्तों। वीकर सेक्शन में जहां 40 परसेंट था कमर्शियल बैंकों का, उसमें से 12 परसेंट इनको वीकर सेक्शन को देना था। लेकिन यहां पे दोस्तों देखिए रीजनल रूरल बैंक क्योंकि गांव में ही होती है, तो इनको जो है इस वीकर सेक्शन को 15 परसेंट देना है, वीकर सेक्शन को 15 परसेंट देना है। बाकी सबके लिए 12 परसेंट है, लेकिन रीजनल रूरल बैंक के लिए 15 परसेंट है, बाकी सबके लिए 12 परसेंट है, बाकी सबके लिए सब सेम है, 18 परसेंट सेम है, रीजनल रीजनल रूरल बैंक में 18 परसेंट भी सेम है, साढ़े सात परसेंट माइक्रो वाला भी सेम है। और बस यहां पे क्या हो जाएगा दोस्तों, जहां 12 परसेंट था वीकर सेक्शन के लिए, रीजनल रूरल बैंक में वो 15 परसेंट है। क्लियर है, यहां तक समझ में आ गया। अब आइए, अब हम लोग इसको छोटा कर लें तो हम लोग को सब चीज दिख जाएगा। ठीक है, अब यहां पे दिख गया, ठीक है। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब देखिए अर्बन कोऑपरेटिव बैंक को 75 परसेंट करना है, मैंने आप लोग को बताया ही था कि अर्बन कोऑपरेटिव बैंकों के लिए अभी आरबीआई के अंडर में आ गई है urban cooperative bank, PMC bank घोटाले के बाद। तो अब अर्बन कोऑपरेटिव बैंक के लिए जो टारगेट है वो क्या है, ये एग्जाम में क्वेश्चन बनेगा परसों, याद रखिएगा। जिसने जो नहीं देखेगा वो पछताएगा और जो देख लेगा वो मस्त हो जाएगा, है ना। 40 परसेंट का एग्जिस्टिंग जो है टारगेट चल रहा है, है ना, कमर्शियल बैंकों की तरह, लेकिन अभी इसको 75 परसेंट बोल दिया गया है। तो अगले मार्च की क्लोजिंग तक इनको 5 परसेंट बढ़ाना है, यानी एक 2021 में 5 परसेंट बढ़ा दो, 45 कर दो, 2022 में 50 परसेंट कर लेना, 2023 में 60 परसेंट कर लेना है। देखो यहाँ पाँच पाँच बढ़ा था, अब यह 50 के बाद 10 बढ़ गया और फिर यहाँ 15 बढ़ जाएगा। 2024 तक 75 परसेंट करना है। कब तक 75 परसेंट करना है दोस्तों? तो 2024 तक 75 परसेंट करना है। यहाँ कितना हुआ था? प्लस फाइव, यहाँ कितना हुआ था? प्लस फाइव, यहाँ कितना हुआ? प्लस दस, और यहाँ कितना हुआ? प्लस पंद्रह। तो भाई पाँच दो बार ऐड हुआ है, एक बार 10 ऐड हुआ, एक बार 15 ऐड हुआ, 2024 तक ये 75 परसेंट पर पहुंच गए। तो कोऑपरेटिव बैंकों का इस साल का टारगेट कितना है? तो इस साल का टारगेट 40 परसेंट था, है ना। लेकिन 31 मार्च 2021 तक जो फाइनेंशियल ईयर क्लोज होगा 45 परसेंट करना है। 2022 से 50, 2023 में 60 और 2024 में 75। ठीक है, क्लियर है। चलिए अब इसके बाद दोस्तों आते हैं, आगे बढ़ते हैं। बाकी कोऑपरेटिव बैंक के लिए भी साढ़े सात परसेंट, बारह परसेंट ये वही है ना, ये समझ लीजिएगा। बस वीकर सेक्शन के लिए पंद्रह परसेंट किसके साथ है? रीजनल रूरल बैंक के साथ है। अब देखिए वहां पे मैंने जो बताया कि बाकी बैंकों को जो आठ परसेंट स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर को देना था वो दस परसेंट हो गया है। ये जो वीकर सेक्शन के लिए दस परसेंट था बारह परसेंट हो गया है। इसमें भी दोस्तों इन्होंने फेज्ड मैनर में दिया है, ये भी 2024 तक पहुंचाना है, 2024 तक पहुंचाना है दोस्तों। यानी कि यहां प्लस वन हुआ 2021-22 के लिए, 2020-21 के लिए आठ ही परसेंट है जो ये चल रहा है। 2021-22 में नौ परसेंट हो जाएगा, यानी इस साल आठ ही परसेंट है। 2022-23 में यहाँ 0.5 परसेंट बढ़ा दिया और फिर यहाँ 0.5 परसेंट बढ़ा दिया, यानी पहली बार तगड़ा ग्रोथ है एक परसेंट और इसके बाद आधा आधे परसेंट करके कर लेना है। ठीक है, तो इस तरीके से ये दो दो परसेंट की बढ़ोतरी हो रही है, एक आधा आधा, एक आधा आधा। ठीक है, तो ये सब छोटी छोटी चीजें दोस्तों जो आपको नहीं पता चलती थी, इसीलिए मैं आरबीआई की वेबसाइट को ही पूरा तरीके से तुम लोग के सामने क्या कर दिया हूं, प्रस्तुत कर दिया हूं। ठीक है, जो आप जो बैंक पेमेंट नहीं कर पाएंगे उसका जितना भी पैसा बचा है टारगेट का वो रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड में जमा होगा, जो नाबार्ड का फंड है, एनएचबी के फंड, सिडबी का फंड, मुद्रा के फंड में भी जमा हो सकता है, जो Priority Sector Lending का टारगेट नहीं पूरा करेगा। क्लियर है ना? चलिए बहुत बढ़िया।
फार्म क्रेडिट जो corporate farmer farmer producer organisation जो बड़े बड़े जो है कि फार्म हाउसेज हैं उसके लिए जो लोन है वो Priority Sector Lending में दो करोड़ रुपए तक का लोन जो है वो Priority Sector Lending में आएगा। कितने तक का लोन? दो करोड़ रुपए तक का लोन। एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए दोस्तों सौ करोड़ रुपए तक का लोन Priority Sector Lending में आएगा, ठीक है। उसके बाद जो छोटी छोटी एक्टिविटीज हैं उसमें पांच करोड़ तक का लोन कोऑपरेटिव सोसाइटी के लिए, पचास करोड़ का लोन स्टार्टअप के लिए। तो स्टार्टअप के लिए अगर पूछ लिया कि कितने करोड़ तक का लोन स्टार्टअप के लिए जो है प्रायोरिटी सेक्टर में आता है, तो ये याद रखिएगा स्टार्टअप भी ऐड हुआ है ना हाल ही में, तो स्टार्टअप के लिए दोस्तों पचास करोड़ तक का लोन, पचास करोड़ तक का लोन अगर बैंक देती है किसी को तो वो प्रायोरिटी सेक्टर के तहत आएगा। कोऑपरेटिव सोसाइटीज जो है फार्मर्स के जो है चीज़ों को खरीदने के लिए और बनाने के लिए जो कोऑपरेटिव सोसाइटीज बनाई जाती हैं वो पाँच करोड़ रुपए तक का लोन ले सकती हैं, है ना। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों। आपको बोरिंग जरूर लग रहा होगा लेकिन आपको एक जानकारी दे रहा है नया और आपको एग्जाम के लिए नंबर दे रहा है, इसलिए याद रखिएगा। देखिए स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर किसको कहते हैं, ये यहाँ पे लिखा है एक हेक्टेयर तक स्मॉल और एक हेक्टेयर से दो हेक्टेयर तक मार्जिनल। देखो जो खादी, खादी और विलेज उद्योग वाले हैं वो माइक्रो एंटरप्राइजेस के इस साढ़े सात परसेंट वाले में ही आ जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे पचास करोड़ स्टार्टअप के लिए बोला गया है ना, तो देखिए एमएसएमई में भी जो स्टार्टअप कंपनियां हैं उनको पचास करोड़ तक का लोन मिलेगा प्रायोरिटी सेक्टर में।
मेरी तो हालत खराब है सच में।
एक्सपोर्टर्स को दो परसेंट तक का लोन जो है यहाँ पे प्रायोरिटी सेक्टर में दिया गया है, ठीक है। जिनकी बीस से ज़्यादा ब्रांचेज है दो परसेंट एक्सपोर्टर्स को देना ही देना है, और जितने भी डोमेस्टिक बैंक हैं, घरेलू बैंक है, उनको भी दो परसेंट एक्सपोर्टर्स को देना ही देना है। मैक्सिमम एक्सपोर्टर की जो लिमिट है किसी एक्सपोर्टर को लोन देने की, वो याद रखिएगा चालीस करोड़ रुपए पर बारोवर, चालीस करोड़ रुपए पर बारोवर यहाँ पे लिमिट है।
और भी करवा दो अगर जगह हो तो और उस पर करवा दो, क्या बोलते हैं उसको।
क्लियर है?
कम्युनिटी को बढ़वा दो।
एजुकेशन के लिए दोस्तों यहां पे याद रखिएगा, एजुकेशन के लिए, एजुकेशन के लिए जो 20 लाख रुपए तक का लोन है वो जो है प्रायोरिटी सेक्टर के अंतर्गत आ गया है। 20 लाख रुपए तक का लोन प्रायोरिटी सेक्टर के अंतर्गत आ गया है। और इसमें कहीं भी ये देश में पढ़ना और विदेश में पढ़ना ये कहीं भी मेंशन नहीं है। देश में पढ़ना हो चाहे विदेश में पढ़ना हो, पहले ये देश में पढ़ने के लिए 10 लाख और विदेश में पढ़ने के लिए 20 लाख होता था, लेकिन अब ये क्राइटेरिया हटा दिया गया है। अब एजुकेशन में चाहे देश में पढ़ो चाहे विदेश में पढ़ो, 20 लाख रुपए तक का लोन प्रायोरिटी सेक्टर में आ गया है। क्लियर है?
कॉन्सेप्ट पे थोड़ा शुरुआत में ज़्यादा ध्यान देना, क्वेश्चन तो उसके बाद ही कराओगे वैसे भी जब बच्चा समझ।
ठीक है ना। हाउसिंग के लिए दोस्तों याद रखिए, हाउसिंग के लिए जो मेट्रोपॉलिटन सिटीज है उसमें 35 लाख रुपए, 35 लाख रुपए तक का लोन प्रायोरिटी सेक्टर में आता है, है ना। और 25 लाख रुपए तक का लोन परचेस के लिए, ठीक है। मेट्रोपॉलिटन सिटी में 35 लाख रुपए इंडिविजुअल अगर कोई लेना चाहता है, और अगर जो है 25 लाख रुपए अगर अदर सिटीज है तो उसके लिए, ठीक है। क्लियर है ये इंडिविजुअल के लिए। और पर फैमिली के लिए दोस्तों अगर देखा जाए तो पर फैमिली के लिए यहां पर मेट्रोपॉलिटन सिटी में 45 लाख और अदर सिटीज में 30 लाख रुपए, ठीक है। ये है आ, पर फैमिली के लिए। और पर व्यक्ति के लिए 35 लाख और 25 लाख, पर फैमिली के लिए 45 लाख और 30 लाख। और शहरों का डिवाइडेशन मेट्रोपॉलिटन शहर और नॉर्मल शहर। क्लियर है।
आपको आएगा।
सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर, सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर में स्कूल बनाने के लिए, ड्रिंकिंग वाटर फैसिलिटी के लिए, सैनिटेशन फैसिलिटी के लिए 5 करोड़ तक का लोन प्रायोरिटी सेक्टर में आएगा दोस्तों, प्रायोरिटी सेक्टर में आएगा। 10 करोड़ रुपए पर बोरोवर का लोन हेल्थ केयर फैसिलिटीज खोलने के लिए आएगा अगर आयुष्मान भारत के वो टीयर 2 और टीयर 6 सिटी में अगर वो अपने आप को ओपन कर रहा है तो, ठीक है। रिन्यूएबल एनर्जी के लिए 30 करोड़ रुपए तक का लोन, अक्षय ऊर्जा के लिए 30 करोड़ रुपए तक का loan social solar based power generator के लिए जो बड़े बड़े प्रोजेक्ट हैं, विंड मिल्स के लिए, माइक्रो हाइडल प्लांट्स के लिए, बायोमास बेस्ड पावर जनरेटर के लिए यहां पर दिया गया है 30 करोड़ तक का लोन रिन्यूएबल एनर्जी के लिए, ठीक है। अच्छा, अगर आप कोई इंडिविजुअल ये लोन लेना चाहता है तो वो जो है 10 लाख रुपए ले सकता है रिन्यूएबल एनर्जी में प्रायोरिटी सेक्टर के अंतर्गत।
अगर अदर्स की बात की जाए दोस्तों तो अदर्स में एक लाख रुपए यानी वीकर सेक्शन ये सब मान लो, एक लाख रुपए से ऊपर का लोन नहीं होना चाहिए। Loan not exceeding one lakh rupees per borrower provided directly to by bank to individual and individual member of self help group, joint leverage group, provided the individual borrowers household annual income in rural area does not exceed one lakh. एक लाख रुपए से इनकम उस परिवार की नहीं होनी चाहिए जिसको वीकर सेक्शन में रखा गया है, ठीक है। और एक लाख साठ हजार रुपए से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। One lakh and for non rural area it does not एक वन लाख सिक्सटी थाउजेंड। और यहाँ पे उसकी इनकम अगर गांव में नहीं रहता है वो व्यक्ति तो एक लाख साठ हजार से ज्यादा नहीं होनी चाहिए।
कर दो फिर मैं भी सात आठ मारता हूँ अब।
और दो लाख रुपए उसको लोन मिल जाएगा जो गांव में नहीं शहर में रहता है वीकर सेक्शन, उसको दो लाख मिल जाना चाहिए, मिल जाएगा, लेकिन बस उसको उसकी इनकम एक लाख साठ हजार से ज्यादा नहीं होनी चाहिए।
हो रही है हम क्या करें?
जो डिस्ट्रेस फार्मर है दोस्तों, जो बेचारा तनावग्रस्त है लोन की वजह से, उसको एक लाख रुपए का लोन मिल सकता है उसके लोन को खत्म करने के लिए, ताकि वह आत्महत्या ना करे, ठीक है। स्टार्टअप के लिए 50 करोड़ तक का लोन दिया गया है। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि स्टार्टअप के लिए 50 करोड़ तक का लोन है। एक लाख रुपए तक का लोन वीकर सेक्शन में दोस्तों, ये देखिए वीकर सेक्शन के सारे परिभाषा यहाँ पे आ गए। एक लाख रुपए से ज्यादा का लोन नहीं दिया जा सकता है, एक लाख रुपए ज्यादा का लोन वीकर सेक्शन को नहीं दिया जा सकता है। इसकी लिमिट पहले पचास हजार थी, पहले पचास हजार थी दोस्तों। स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर को भी वीकर सेक्शन में डाल दिया गया है अगर कोई स्पेशल केस है तो। बाकी कारीगर हैं, विलेज और ग्रामोद्योग वाले हैं, ये सब आते हैं वीकर सेक्शन में। शेड्यूल कास्ट है, शेड्यूल ट्राइब है, डीआरआई स्कीम वाले हैं जो बहुत कम ब्याज पे लोन लेते हैं, किसी किसान क्रेडिट कार्ड वाले और ये सब। सेल्फ हेल्प ग्रुप्स भी वीकर सेक्शन में आता है। तो ये सब देखो, जो विकलांग पर्सन है वो भी आता है, दिव्यांग अब कहते हैं, ये सब भी वीकर सेक्शन में आता है। ओवरड्राफ्ट जो प्रधानमंत्री जनधन योजना में दस हजार का ओवरड्राफ्ट मिलता है वो भी वीकर सेक्शन में आता है। तो दोस्तों ये थे हमारे जो है Priority Sector Lending टारगेट के, पीएसएल टारगेट के महत्वपूर्ण जो है बिंदु जो आपके इस चेंज हुए हैं। जैसे वीकर सेक्शन पचास हजार से एक लाख हो गया है दोस्तों, यहाँ पे हाउसिंग लोन चेंज हुआ है, एक्सपोर्ट वाला चेंज हुआ है, स्टार्टअप नया ऐड हुआ है पचास करोड़ तक का लोन, वीकर सेक्शन जो हो गया है दस परसेंट से बारह परसेंट हो गया है, है ना। स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर आठ परसेंट से दस परसेंट हो गया है। क्या फेज है, तो वो सारी चीजें जो है आ, बहुत इंपॉर्टेंट है, पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है। कोऑपरेटिव बैंक 75 परसेंट हो गया है, रीजनल रूरल बैंक में 15 परसेंट कर दिया गया है वीकर सेक्शन के लिए, जो बाकी लोगों के लिए बारह ही परसेंट है। तो ऐसे बहुत सारे चेंजेस और इंपॉर्टेंट की पॉइंट्स हैं जो हम लोगों ने आज डिस्कस किए। Priority Sector Lending के बारे में हमेशा पूछा जाता है कि जो पैसा शॉर्टफॉल हो गया वो कहाँ जमा होगा, आरआईडीएफ में जमा होगा, रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड में जो उन्नीस सौ पंचानवे में आई थी। नाबार्ड की फंड है दोस्तों, इससे गांव के सड़कों बनाने के लिए, नहरें बनाने के लिए नाबार्ड राज्य सरकारों को लोन देगा उस पैसे से। तो ऐसे बहुत सारी इंपॉर्टेंट पॉइंट आज हम लोगों ने डिस्कस किए। ऐसे ही हम लोग दिलचस्प तरीके से पढ़ते रहेंगे। आरबीआई का आपका एग्जाम बहुत अच्छा हो, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आपका, आपसे हम इजाज़त लेते हैं। Thank you so much, शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।